हेलो स्टूडेंट्स, मैं Stuti Gupta, आपकी Maths टीचर। आज हम शुरू करें class11mathschapter4 principleofmathematicalinduction। बेटा आपने इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। देखिए question number 5, prove the following by using the principleofmathematicalinduction for all n belongs to natural numbers. 1.3 plus 2.3 square plus 3.3 cube plus dash dash plus n three three की power n is equal to two n minus one bracket three की power n plus one plus three upon four. Okay बच्चे, तो आपके पास 5 क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट दी गई है, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे बेटा। फर्स्ट हम क्या करते हैं, let the given statement be P N, है ना, let the given statement be P N. Okay बच्चे, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है, आप इस स्टेटमेंट को लिखते हैं P N colon 1.3 plus 2.3 square plus 3.3 cube plus dash dash plus N three की power n is equal to two n minus one three की power n plus one plus three upon four. Okay बच्चे, अब आप देखेंगे बेटा, आपने नेक्स्ट जो स्टेप होता है वो आपने करना होता है यहाँ पे n equal to 1। Step 1 for n equal to 1, ठीक है, आपने क्या लेना है, एन इक्वल टू 1। तो आप स्टेटमेंट में जहाँ पे भी एन है आप वहाँ 1 डालेंगे, 1। यहाँ पे देखेंगे बेटा 1.3 की power 1 is equal to 2, ये डॉट है बेटा मल्टीप्लाई का, ठीक है, 2 डॉट 1 माइनस 1, 3 की power 1 plus 1 plus 3 upon 4। आपको ये पता है ये एल एच एस साइड है और दूसरी कौन सी है, ये आर एच एस साइड, ठीक है। तो ये 3 आ जाएगा, 1 मल्टीप्लाई 3 कितना हुआ 3। इसको सॉल्व करेंगे क्या है, 2 माइनस 1 3 की power 2 plus 3 upon 4, ठीक है। 3 equal to 2 minus 1 1 multiply 3 की power 2 plus 3 upon 4। Okay बेटा, 3 इक्वल टू थ्री थ्री ज़ा nine plus three upon four, twelve by four. Cutting की तो आपका 3 आ गया, ठीक है। आपके पास L H S equal to R H S, ठीक है, विच इज़ ट्रू। ये आपके पास क्या आ गया, ट्रू हो गया, ठीक है बेटा। सेकंड स्टेप लेंगे आप, स्टेप सेकंड, इसमें क्या करते हैं बेटा, लेट करते हैं हम, जो आपके पास पहले पी एन स्टेटमेंट थी है ना, वो एन पे आपने देखा वो ट्रू हो गया, तो फिर आप लेते हैं let K, P K be true for some positive integer k, that means k belongs to natural number. Okay बेटा, अब आप देखेंगे जो आपके पास स्टेटमेंट है वहाँ पे वो लिखिए, और जहाँ पे भी आपके पास एन है वहाँ पे आप क्या डालेंगे बेटा, के डालेंगे। ठीक है बेटा, वहाँ पे आप क्या लिखेंगे, k। Two k minus one three k plus one plus three upon four. Okay बेटा, इसके बाद बेटा आपने इसको लेना है इक्वेशन वन। ठीक है, स्टेप थ्री करेंगे, क्या लिखेंगे, स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में आप क्या करते हैं, we shall now prove that P K plus one be true. ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो पी के प्लस वन है वो भी आपके पास क्या है, ट्रू है। क्वेश्चन लिखिए बेटा, one point three plus two point three square plus three point three cube plus dash dash plus k three की पावर के। नेक्स्ट स्टेप बेटा, के प्लस वन आगे three k plus one. Okay, is equal to left right hand side भी लिखेंगे आप, two k plus one, two k plus one, three k plus one plus one. ठीक है, ये पूरा पहले के प्लस वन, फिर जो वन वन भी है वहाँ पे प्लस वो अपॉन थ्री, और नीचे आपके पास क्या है बेटा, फोर। क्लियर है बेटा। नेक्स्ट इसके बाद जो स्टेप है वो आपका क्या है, आपने देखा ये आपके पास लेफ्ट हैंड साइड होती है। ठीक है बच्चे, ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये आपके पास कौन सी है, राइट हैंड साइड। क्लियर है बेटा। आगे कंटिन्यू करेंगे आप, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, क्या लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड। ओके बच्चे, one point three plus two point three square plus three point three cube plus dash dash plus k three k is, uh, plus k plus one three k plus one. Okay बेटा, ये पूरी इसकी टर्म के लिए आप क्या लेंगे, इक्वेशन फर्स्ट यूज़ करेंगे। इसकी राइट हैंड साइड है आपके पास टू के माइनस वन, लिखेंगे आप two k minus one three k plus one plus three upon four plus K plus one three k plus one. Okay बच्चे, नेक्स्ट अब आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है बेटा। आप देखिए बेटा, two k minus one multiply three k plus one, k plus one three k plus one, है ना। थ्री के प्लस वन इधर भी मल्टीप्लाई हो रहा है, थ्री के प्लस वन इधर भी मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। यहाँ से आपने three k plus one common लिया, three k plus one common लिया, आपके पास अंदर बचा टू के माइनस वन, ये नहीं लेना थ्री, क्यों? क्योंकि इसके पास थ्री के प्लस वन नहीं है, इसको हम साइड पे करेंगे, ठीक है बेटा। यहाँ पे बच्चे ये देखिए, ये डिनोमिनेटर फोर सिर्फ इसका है, तो आप फोर इसको भी देंगे, ठीक है। क्लियर है बच्चे? तो आपके पास आएगा फोर के प्लस वन, ठीक है, ये फोर इधर मल्टीप्लाई हो गया। ओके बेटा, प्लस थ्री बचा हुआ आपके पास और फोर जो है वो सबके नीचे आएगा, है ना। क्लियर है बेटा? थ्री के प्लस वन, इसको सॉल्व करेंगे आप, two k minus one plus four k plus four plus three upon four. Clear है बेटा? Three k plus one, two k और फोर के कितना हुआ, सिक्स के, माइनस वन और फोर कितना हुआ, plus three, plus three. Okay बेटा, अपॉन आपके पास फोर चल रहा है। ओके बच्चे, अब आप देखेंगे बेटा, आपको बनानी है ये right hand side. Right hand side में टू के प्लस वन, थ्री की पावर k plus one plus one plus three plus four, ठीक है बच्चे। अब आप देखेंगे यहाँ से बेटा आप क्या कॉमन आ रहा है आपके पास, थ्री कॉमन आएगा, यहाँ से क्या आएगा, थ्री, तो लेंगे आप थ्री, थ्री के प्लस वन थ्री, ये कॉमन आ गया, अंदर आपके पास बचा टू के प्लस वन। क्लियर है बेटा? Plus three upon four. Okay बच्चे, अब आप देखेंगे ये जो टर्म है, आप ये देखिए, पहले इसको करिए सॉल्व, थ्री के प्लस वन, ये इसकी मल्टीप्लाई हो रहा है, बेस सेम है तो पावर इसकी क्या है, वन है, तो वन इसमें ऐड हो गया, बेसिस सेम पावर एडेड, ठीक है। बेसिस सेम होते हैं तो हम एक बेस ले लेते हैं, उसकी पावर ऐड कर दी हमने, ठीक है बेटा। टू के प्लस वन और बच्चे आपके पास है प्लस थ्री अपॉन क्या है, फोर। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट जो स्टेप है इसका वो देखिए आप, आप बच्चे यहाँ पे आपके पास है टू के प्लस वन, ठीक है, यहाँ पे टू के प्लस वन इकट्ठा है तो आपको इस फॉर्म में बनाना है ना, टू के प्लस वन और साथ में क्या आपके पास माइनस वन, ठीक है, ओके बच्चे, माइनस वन था यहाँ पे, है ना, यहाँ पे माइनस वन था, यस बेटा। और यहाँ पे टू के प्लस वन है आपके पास। यहाँ पे देखिए बेटा आपने टू के प्लस वन लिखा है, ये के प्लस वन आया है ना, माइनस वन रहता है ना, तो वो आपने माइनस वन भी डालना है यहाँ पे, ठीक है बेटा। ये माइनस वन मैंने डाल दिया यहाँ पे। ओके, यहाँ पे माइनस वन डालेंगे आप, ये थ्री को थोड़ा इधर कर लीजिए आप, ठीक है, और ये माइनस वन है आपका, ठीक है। इस स्टेप को आप थोड़ा सा यहाँ पे लिख के बता देती हूँ आपको मैं। चलो ये राइट हैंड साइड हमने प्रूव करनी है ना बेटा। ये देखिए टू के प्लस वन ये आया आपके पास बेटा होल, और थ्री के plus one plus one plus three upon four. Okay बच्चे, तो ये आपके पास क्या आ गया, राइट हैंड साइड इसकी इक्वल होगी, है ना बेटा। कैसे बेटा, आपके पास था टू के प्लस वन माइनस वन है यहाँ पे, ये क्या है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आप, ये आपके पास स्टेप है टू के प्लस वन और है आपके पास माइनस वन है बच्चे, और यहाँ पे ये ब्रैकेट लेंगे आप, इसके बाद थ्री के plus one plus one plus three है। ओके बेटा, ये, ये स्टेप ये है आपके पास। तो आपके पास राइट हैंड साइड इसके इक्वल आ गई, यस, क्योंकि आप जब खोलेंगे इसको टू के और टू, टू में से वन गया, क्या आएगा, वन आ जाएगा, है ना। तो क्लियर है बच्चे। और थ्री के प्लस वन प्लस वन ये आपके पास बन गया है ना, एन प्लस वन, और ये आपके, ये पूरा एन बन गया, ये भी आपके पास पूरा एन बन गया। ओके बच्चे, तो आपके पास राइट हैंड साइड क्या आ गई, इक्वल आ गई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, और इसका आगे नीचे जो लिखना है वो लिखिए, therefore P K plus one is true whenever P K is true. ठीक है, पी के वन आपके पास ट्रू हो गया जब आपके पास क्या था, पी के इज ट्रू। ओके बेटा, नेक्स्ट आप इसमें लिखेंगे hence by the principleofmathematicalinduction, principleofmathematicalinduction P N is true for every natural numbers. Okay बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें लिखा है बेटा आपके पास one point two plus two point three plus three point four plus dash dash plus N N plus three, sorry N plus one equal to n n plus one n plus two upon three. Clear है बच्चे? ये वन है आपके पास, क्या है ये वन। ओके, इसको काट ही दीजिए आप, लिखिए इसको एन प्लस वन। क्लियर है बेटा? आप इसको सॉल्व करेंगे बेटा, आप लेट करेंगे, let the given statement be P N. ठीक है, हमारे पास क्या आई स्टेटमेंट पी एन, तो इसको लिखेंगे P N one point two plus two point three plus three point four plus dash dash n n plus one equal to n n plus one n plus two, इन तीनों के नीचे है बेटा ये थ्री। ठीक है बेटा, और बच्चे आपने करना है नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेप आता है वो क्या आता है आपके पास वन स्टेप में for n equal to one. Okay बेटा, आपने लिया पी वन, इसको लेना आपने one one plus one. Okay बेटा, equal to one one plus one one plus two upon three. Okay, two है ये बेटा, वन पॉइंट टू, पॉइंट का मतलब multiply, two multiply three upon three, तो two equal to two three ज़ा सिक्स अपॉन थ्री, कटिंग की टू आ गया। L H S equal to R H S. Okay बच्चे, विच इज़ ट्रू। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट जो आपका स्टेप है वो है step two, let P K be, P K be true for some positive integer, integer k, that means k belongs to natural number. Okay बच्चे, आपने लिखना है बेटा, आपके पास स्टेटमेंट है one plus one point two plus two point three plus three point four plus dash dash n की जगह k, k plus one is equal to k, k plus one, k plus two upon three. इसको लेंगे आप इक्वेशन वन। स्टेप थ्री है आपके पास बेटा, we shall now prove that, P k plus one be true. अब हमें प्रूव करना होता है कि हमारे पास पी के प्लस वन जो है वो भी ट्रू है, ठीक है। पहले आप यही लिखेंगे one point two, two point three plus three point four plus dash dash k, k plus one. Next step इसका लेंगे k plus one, k plus one plus one is equal to k plus one, k plus one plus one, k plus one plus two upon three, ठीक है बच्चे। ये होता है एल एच एस साइड और ये होती है आपके पास R H S side, R H S side, ठीक है बेटे। अब आप लेंगे L H S side, L H S, ठीक है बेटा। आपने जो ये वाली है इस पूरी की जगह आपने क्या डालना था, इतनी जगह फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन की राइट हैंड साइड आपके पास k, k plus one, k plus two upon three, ठीक है बच्चे। और प्लस में जो स्टेप है आपके पास k plus one, k plus one और यहाँ पे वन, वन भी था, है ना, तो ये टू हो जाएगा, ठीक है बच्चे। ये आ गया। अब आप बेटा आप लिखेंगे यूजिंग वन इक्वेशन, क्लियर है बेटा, ओके। अब बच्चे आपने क्या करना है, इसके बाद देखिए आप यहाँ पे देखिए k, k plus one, k plus two plus ये थ्री इधर जाएगा बेटा, k plus one, k plus two upon में थ्री रहेगा। अब बच्चे k plus one, k plus two, k plus one, k plus two common आ गया और अंदर बच गया आपके पास k plus three upon three whole के है, ठीक है। अब बच्चे आपके पास के प्लस वन आ गया, के प्लस वन प्लस वन लिख सकते हैं इसको, के प्लस वन प्लस टू लिख सकते हैं और ये थ्री, ये आपके पास आ गया आपकी राइट हैंड साइड, ठीक है बेटा। इसको आप लिखेंगे आर एच एस, है ना, तो इक्वल आ गया आपके पास, आप लिखेंगे therefore P k plus one is true whenever P k is true, ठीक है, ट्रू और, अ, P k is true by the principleofmathematicalinduction. The statement is, is true for all natural numbers. Okay बेटा, थैंक यू बेटा।